नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं बताने जा रहा हूं कि हिंदी व्याकरण की जो सबसे प्रमुख बात है उसको मैं समझाने जा रहा हूं। और इसमें मैं बताऊंगा कि वर्ण क्या है, वर्ण के कितने भेद हैं, वर्ण का प्रयोग कहाँ होता है, वर्ण का उच्चारण स्थल कहाँ है, वर्ण का कितने रूप होते हैं। तो दोस्तों आइए इस वीडियो को देखें और पूरा देखने के बाद आप आसानी से समझ जाएंगे वर्ण एवं उनके प्रकार के बारे में। तो दोस्तों शुरू करते हैं। वर्ण, वर्ण किसे कहते हैं? तो हिंदी भाषा में प्रयुक्त सबसे छोटी इकाई ध्वनि या वर्ण कहलाती है। हिंदी भाषा में प्रयुक्त सबसे छोटी इकाई ध्वनि या वर्ण कहलाती है। जैसे अ, आ, हर्षी, दीर्घी, हर्षु, दुर्घु, क, ख इत्यादि। अब है वर्णमाला। वर्णों के समुदाय को ही वर्णमाला कहते हैं। वर्णों के समुदाय को ही वर्णमाला कहते हैं। हिंदी वर्णमाला में बावन वर्ण है। हिंदी वर्णमाला में बावन वर्ण है। उच्चारण और प्रयोग के आधार पर हिंदी वर्णमाला के दो भेद किए गए हैं। उच्चारण और प्रयोग के आधार पर हिंदी वर्णमाला के दो भेद किए गए हैं, एक स्वर वर्ण, दूसरा व्यंजन वर्ण। अब आइए जानते हैं स्वर वर्ण क्या है। स्वर जिन वर्णों का उच्चारण स्वतंत्र रूप से होता है और जो व्यंजन के उच्चारण में सहायक हो वे स्वर कहलाते हैं। इनकी संख्या ग्यारह है, जैसे अ, आ, हर्षी, दीर्घी, हर्षु। उच्चारण के समय की दृष्टि से स्वर के तीन भेद किए गए हैं। उच्चारण के समय की दृष्टि से स्वर को तीन भागों में बांटा गया है। एक है ह्रस्व स्वर, दूसरा है दीर्घ स्वर और तीसरा है प्लुत स्वर। अब मात्राएं क्या है? स्वर के लिए जो मात्रा का हम प्रयोग करते हैं वो मात्राएं क्या है उसके बारे में जानें। स्वरों के बदले हुए स्वरूप को मात्रा कहते हैं। अवर्ण की कोई मात्रा नहीं होती है। व्यंजनों का अपना स्वरूप निम्नलिखित है: क Halant, च Halant, छ Halant, ज Halant, झ Halant आदि। अ लगने पर व्यंजन के नीचे का हल चिन्ह हट जाता है, तब ये इस प्रकार लिखे जाते हैं: क, च, छ, ज, त आदि। अब जानते हैं व्यंजन वर्ण के बारे में। व्यंजन वर्ण क्या है? व्यंजन जिन वर्णों के पूर्ण उच्चारण के लिए स्वरों की सहायता ली जाती है वे व्यंजन कहलाते हैं। अर्थात व्यंजन बिना स्वरों की सहायता के बोले ही नहीं जा सकते। ये संख्या में तैंतीस है। व्यंजनों की कुल संख्या तैंतीस है। इसके निम्नलिखित भेद हैं: स्पर्श व्यंजन, अंतःस्थ, ऊष्म। स्पर्श व्यंजन इन्हें पांच वर्गों में रखा गया। स्पर्श व्यंजन को भी पांच वर्गों में रखा गया और हर वर्ग में पांच पांच व्यंजन है। हर वर्ग का नाम पहले वर्ग के अनुसार रखा गया, जैसे क वर्ग, च वर्ग, ट वर्ग, त वर्ग, प वर्ग आदि। अब है अंतस्थ। ये निम्नलिखित चार है। अंतस्थ में चार वर्ण को रखा गया है, य, र, ल, व। उसके बाद है उष्ण, इसमें भी चार है, चार वर्ण है, तालव्य स, मूर्धन्य स, दंत स और ह। अब है संयुक्त व्यंजन। दोस्तों हमने स्वर को पढ़ा, व्यंजन को पढ़ा, संयुक्त व्यंजन को भी जानना जरूरी है। वैसे तो जहाँ भी दो अथवा दो से अधिक व्यंजन मिल जाते हैं वे संयुक्त व्यंजन कहलाते हैं, किंतु देवनागरी लिपि में संयोग के बाद रूप परिवर्तन हो जाने के कारण इन तीन को गिनाया गया है। ये दो दो व्यंजनों से मिलकर बने हैं, जैसे क और मूर्धन्य स मिलके आक छ, त और र मिलके त्र। अब आइए जानते हैं Anuswar के बारे में। Anuswar, इसका प्रयोग पंचम वर्ण के स्थान पर होता है। इसका चिन्ह ऊपर में बिंदु देकर दिया जाता है, जैसे श, म, भ संयुक्त और व। इसके लिए हम लिख सकते हैं दांत स ऊपर Anuswar भ व। तो हमने पंचम वर्ण के लिए Anuswar का प्रयोग किया, कहीं पर म के लिए, कहीं पर न के लिए, है ना, कहीं पर अरा के लिए, कहीं पर या के लिए। अब जानते हैं Visarg. Visarg, इसका उच्चारण ह के समान होता है। इसका चिन्ह आगे में दो बिंदु देकर किया जाता है, जैसे अ त आगे Visarg, अतः पर संयुक्त आकार तो आगे Visarg, प्रातः। अब आइए इसमें एक और चीज जान ले कि Halant क्या है। जब कभी व्यंजन का प्रयोग स्वर से रहित किया जाता है तब उसके नीचे एक तिरछी रेखा लगा दी जाती है। यह रेखा हल कहलाती है। हलयुक्त व्यंजन Halant वर्ण कहलाता है, जैसे व तवर्गी नौ नीचे हल वन। दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। अगर मेरा वीडियो पसंद आए तो हमारे Hindi YouTube channel HighAndHigh Education को सब्सक्राइब करें ताकि मैं अच्छी से अच्छी जानकारी आप तक पहुंचाता रहूं। धन्यवाद।